हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं two pole MCB indicator trip की वायरिंग कैसे करें। जैसे हमारी MCB टू पोल की है और ये MCB किसी कारणवश ट्रिप हो जाती है तो हमारा एक indicator ऑन हो जाएगा दोनों में से, और एक indicator MCB ऑन होने पर जैसे हम ऊपर करेंगे MCB ऑन करेंगे तो हमारा दूसरा वाला indicator ऑन हो जाएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं trip indicator की वायरिंग कैसे करें टू पोल MCB. दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। जो लोग चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन घंटी को ऑल कर दे ऐसी नई नई वीडियो देखने के लिए। दोस्तों यहाँ पर हम सबसे पहले ले लेंगे टू पोल MCB का स्टैंड और यहाँ पर MCB को कनेक्ट कर लेंगे। MCB को यहाँ पर फिट कर लेंगे। उसके बाद indicator ले लेंगे। indicator के दो पॉइंट होते हैं, एक और दो। एक पॉइंट पे एक वायर हम कनेक्ट करेंगे, दूसरे वाले पॉइंट पे कोई भी एक वायर कनेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर हमारे पास दो कलर का वायर है, एक ग्रीन है, एक ब्लैक वायर है। ब्लैक वायर को हम एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर लेते हैं, दूसरे वाले टर्मिनल पे हम ग्रीन वायर कनेक्ट करेंगे। अब इस तरह हम वायरिंग कर लेंगे। उसके बाद दूसरे वाले indicator में भी इसी तरह हम वायरिंग कर लेंगे और एक टर्मिनल पे हम ब्लैक वायर कनेक्ट कर लेंगे, एक टर्मिनल पे हम रेड वायर कनेक्ट करेंगे और दूसरे वाले टर्मिनल पे हम ब्लैक वायर कनेक्ट करेंगे। अब दोनों indicator की वायरिंग यहाँ पर हम कर लेंगे इस तरह, आप लोग देख सकते हैं। अब हम टू पोल MCB में connection करेंगे। टू पोल MCB में connection करने के लिए हम एक होल्डर ले लेंगे। इस होल्डर में जो है दो वायर है, एक फेस है और दूसरा न्यूट्रल है। अब यहाँ पर हम लोड देने के लिए जैसे लोड इनपुट और आउटपुट, इनपुट पे हमारी जो खंभे पर सप्लाई आएगी ये कनेक्ट करेंगे और आउटपुट में हमारा जो घर के लोड होते हैं बोर्ड, तो बोर्ड में ले जाने के लिए ये वायर दो कनेक्ट करेंगे। यहाँ पर हम बोर्ड नहीं लिए हैं तो इसके जगह पर हम होल्डर ले लिए हैं और एक बल्ब हंड्रेड वाट का ले लिए हैं। तो चलिए अब हम फेस वायर के साथ में एक indicator का वायर जोड़ेंगे, कोई भी एक वायर ले लेंगे और दूसरा जो है इस indicator का वायर जोड़ेंगे। अब यहाँ पर हम टाइट कर देंगे और एक सिरे पे हम एक सिंगल वायर जोड़ेंगे अब यहाँ पर हमारी आउटपुट की वायरिंग हो गई है। अब इन फुट पे वायरिंग करेंगे। अब हम यहाँ पर ले लेंगे दो वायर, जो हमारे मेन पावर सप्लाई आएगी खंबे पर से, ये दो वायर ले लेंगे। दो वायर को, एक वायर को हम यहाँ पर एक वायर के साथ में कनेक्ट करेंगे। indicator का एक वायर ले लेंगे और इसके साथ में एक रेड वायर कनेक्ट करेंगे। और indicator का एक वायर ब्लैक वायर के साथ में हम कनेक्ट करेंगे यहाँ पर। आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं, अब ये इसमें जो बल्ब है, होल्डर जो है, आप देख सकते हैं यहाँ पर जो ये होल्डर है, होल्डर में इस बल्ब को 100 वाट का बल्ब है, इससे कनेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ पर हमारी कंप्लीट वायरिंग हो गई है। अब दोस्तों यहाँ पर अब हम पूरा सेटअप कर लिए हैं। इसमें अब हम पावर सप्लाई देंगे। जैसे पावर सप्लाई देंगे तो MCB हमारी जो है अभी ऑन नहीं है, नीचे की तरफ गिरी है, तो दोनों indicator हमारा ऑन हो जाएगा। जैसे हम MCB को ऊपर की तरफ करेंगे तो हमारा एक indicator जो है ऑन हो जाएगा और एक indicator हमारा बंद हो जाएगा। जब भी MCB हमारी ट्रिप करेगी तो हमारा जो है indicator ऑन हो जाएगा। देखिए जैसे हम सप्लाई देते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर indicator हमारा ऑन हो गया। यहाँ पर indicator जल रहा है, दोनों indicator, ये indicator हाफ हाफ में यानी थोड़ा थोड़ा जल रहा है। आप देख सकते हैं इस तरह सीरीज, सीरीज में जैसे बल्ब कम जलते हैं और ज्यादा जलते हैं, उसी तरह आपको indicator दोनों में जलेगा, यानी कि हमारे घर की सप्लाई बंद है। जैसे हम यहाँ से ऑन करेंगे इस तरह MCB को, तो देखिए ये वाला indicator बंद है और ये वाला indicator हमारा तेजी से जल रहा है, यानी हमारे घर का जो लोड है, वोल्टेज है, वो सही है। और हमारे जब MCB किसी कारणवश यहाँ से ट्रिप हो जाती है तो दोनों में हमारी जो है लोड कम बताएगा। और इस तरह MCB trip होने के बाद जो हमारे indicator है वो कम जलेगा, यानी थोड़ा-थोड़ा दोनों में indicator में जलेगा। तो आप देख सकते हैं जब भी आपका MCB trip होगा तो आपका indicator ऑन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए indicator जल रहा है। अब जैसे हम इसे ऑन करेंगे इस तरह तो हमारा जो है indicator बंद हो गया। हमारा एक indicator वो तेजी से जल रहा है 220 वोल्टेज सप्लाई से। तो आप लोग देख सकते हैं इस तरह MCB trip indicator की वायरिंग कर सकते हैं। और आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल पे जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन।